हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और मेरी क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम imtyaz ahmed के बिहार एक परिचय का ऑब्जेक्टिव प्रश्न को डिस्कस करेंगे। आज का चैप्टर है बिहार में स्वतंत्रता संघर्ष। बिहार में स्वतंत्रता संघर्ष के अंतर्गत बिहार में किसान आंदोलन। तो चलिए शुरू करते हैं। बिहार में किसान आंदोलन। पहला सवाल है, बिहार किसान सभा से कौन जुड़ा था? बिहार किसान सभा से कौन जुड़ा था? स्वामी सहजानंद, कार्यानंद शर्मा, राहुल सांकृत्यायन, यदुनंदन शर्मा। ऑप्शन ई उपयुक्त में एक से अधिक। Option E right answer. दूसरा सवाल है, बिहार प्रोविंशियल किसान सभा का गठन कब हुआ? उन्नीस सौ उनतीस में। इनमें से कौन बिहार के किसान नेता थे? सही विकल्प का चयन कीजिए। स्वामी विद्यानंद, स्वामी सहजानंद। स्वामी विद्यानंद, स्वामी सहजानंद बिहार के किसान नेता थे। Option A right answer. वर्ष 1922-23 में मुंगेर में किसान सभा का गठन किसने किया? मोहम्मद जुबैर ने। बिहार में पटना के बिहटा में किसान सभा की स्थापना स्वामी सहजानंद सरस्वती ने कब की? 4 मार्च 1928 में। इसकी स्थापना पटना के बिहटा ने बिहटा ने की गई थी। मुंगेर में 1922-23 में किसकी अध्यक्षता में किसान सभा स्थापित हुई? शाह मोहम्मद जुबैर की अध्यक्षता में किसान सभा स्थापित हुई। बाबू श्री कृष्ण सिंह इसके उपाध्यक्ष थे। बिहार प्रांतीय सभा की गठन इस सन में हुआ मार्च उन्नीस सौ उनतीस में। नवंबर उन्नीस सौ उनतीस में सोनपुर मेला के अवसर पर एक सभा में प्रांतीय किसान सभा की स्थापना हुई थी। बिहार प्रांतीय प्रोविंशियल किसान सभा के प्रथम अध्यक्ष थे स्वामी सहजानंद। श्री कृष्ण सिंह इसके सचिव थे। श्री कृष्ण सिंह इसके सचिव थे।
बिहार के किस जिला में नहर शुल्क के विरोध में आंदोलन हुए? बिहार के किस जिला में नहर शुल्क के विरोध में आंदोलन हुए? शाहाबाद जिला में। शाहाबाद जिला कांग्रेस के नहर की वसूली की जांच शीर्षक की अधिसूचना जारी की। 29 से 30 अगस्त 1934 को गया में आयोजित द्वितीय बिहार प्रांतीय किसान सम्मेलन की अध्यक्षता की पुरुषोत्तम दास टंडन ने। पुरुषोत्तम दास टंडन ने। नवंबर 1935 में हाजीपुर में आयोजित तृतीय बिहार प्रांतीय किसान सम्मेलन किसकी अध्यक्षता में आयोजित हुई? स्वामी सहजानंद की सम्मेलन। स्वामी सहजानंद किसान सम्मेलन की अध्यक्षता में आयोजित हुई। इस सम्मेलन में जमींदारी प्रथा हटाने का प्रस्ताव स्वीकृत हुआ था। बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी के किनकी अध्यक्षता में एक किसान जांच समिति की स्थापना की थी? बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी ने किसकी अध्यक्षता में एक किसान जांच समिति की स्थापना की थी? राजेंद्र प्रसाद। निम्न में से कौन सा किसान नेता नहीं थे? निम्न में से कौन किसान नेता नहीं थे? सूर्यनाथ चौबे। सूर्यनाथ चौबे किसान नेता नहीं थे, ये क्रांतिकारी थे। नवंबर 1936 में बिहपुर भागलपुर में प्रांतीय किसान सभा का एक अधिवेशन हुआ, जिसकी अध्यक्षता की थी जयप्रकाश नारायण ने, स्वामी सहजानंद ने। ऑप्शन सी उपयुक्त ए और बी दोनों की अध्यक्षता की थी। Option C right answer. 9 से 10 अप्रैल 1939 में अखिल भारतीय किसान सम्मेलन का वार्षिक अधिवेशन आयोजित किया गया था गया में। इसकी अध्यक्षता आचार्य नरेंद्र देव ने की। स्वामी सहजानंद का संबंध था। स्वामी सहजानंद का संबंध था बिहार के किसान आंदोलन के साथ। बिहार के किसान आंदोलन के साथ स्वामी सहजानंद का संबंध था।
अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की थी? स्वामी सहजानंद ने। स्वामी सहजानंद नेता थे किसानों के। स्वामी सहजानंद नेता थे किसानों के। बिहार के गया में किसान आंदोलन को निम्न में किसने जागृत किया था? जदुनंदन शर्मा ने। जून 1919 में मधुबनी जिला के किसानों को दरभंगा राज के विरुद्ध आंदोलन को संगठित किया स्वामी विद्यानंद ने। बिहार प्रांतीय बिहार प्रांतीय प्रोविंशियल किसान सभा की स्थापना कब हुई थी? नवंबर उन्नीस सौ उनतीस में। स्वामी सहजानंद इसके प्रथम अध्यक्ष थे। बिहार के कुछ जमींदारों ने कांग्रेस के विरोध में अंग्रेजों द्वारा समर्थित यूनाइटेड पॉलिटिकल पार्टी की स्थापना रांची में कब किया था? सितंबर 1932 में। बिहार के प्रमुख मजदूर नेताओं में शामिल थे। बिहार के प्रमुख मजदूर नेताओं में शामिल थे Abdul Bari, Shri Krishna Singh. Option B right answer. Jehanabad में किस वर्ष एक किसान सभा का संगठन हुआ? 1931 में। दानाबंदी व्यवस्था से संबंधित चर्चा हुई। गया जिला के किसानों ने किनके पास पत्र भेजा था? गया जिला के किसानों ने किनके पास पत्र भेजा था? जवाहरलाल नेहरू के पास। 1930 से 1934 के मध्य कांग्रेस नेता किन्हें छोड़कर किसान आंदोलन के साथ खड़े रहे? ब्रज किशोर प्रसाद। स्वामी सहजानंद सरस्वती का पटना से प्रकाशित पत्र का संपादन किया हुंकार और जनता। ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। Option C right answer. 1935 से 37 के मध्य किसान आंदोलन से संबंधित कौन सा कथन सत्य है? उसे कांग्रेस का पूर्ण समर्थन प्राप्त था। समाजवादी पार्टी के सदस्य भी उसकी सहायता कर रहे थे। इन वर्षों 1935 से 36 में पटना, गया और मुंगेर जिलों में किसान आंदोलन जोर पकड़ रहा था। ऑप्शन डी उपयुक्त सभी कथन सत्य है। Option D right answer. किसानों को वामपंथियों का भी समर्थन प्राप्त था।
30 से 31 अक्टूबर 1935 को हुए मुजफ्फरपुर जिला किसान सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? गंगा शरण सिंह ने। गंगा शरण सिंह ने। पटना के श्री जगदीश प्रसाद की पत्नी थी। पटना के श्री जगदीश प्रसाद की पत्नी थी चंद्रावती देवी। चंद्रावती देवी ने शाहाबाद में महिलाओं की एक सभा में भाषण दी थी। गया जिला के गया जिला के नियामतपुर में अखिल भारतीय किसान समिति की बैठक हुई जुलाई 1937 में। जुलाई 1937 में अखिल भारतीय किसान समिति की बैठक हुई। बिहार में किसान दिवस कब मनाया गया? बिहार में किसान दिवस कब मनाया गया? 17 अक्टूबर 1937 में बिहार में किसान दिवस मनाया गया। 25 से 27 मार्च 1938 को कहाँ एक किसान सभा और नौजवान सम्मेलन हुए? मधुबनी में। बेतिया और मोतिहारी में किसान सभाएं किसने स्थापित की थी? स्वामी सहजानंद ने। गया में किसान किसान आंदोलन में सक्रिय थे। गया में किसान आंदोलन में सक्रिय थे यदुनंदन शर्मा, शिव शंकर भारती, मलय कृष्ण ब्रह्मचारी। ऑप्शन डी उपयुक्त सभी शामिल सक्रिय थे। Option D right answer. Bihar में कहाँ के किसान सम्मेलन 16 से 17 नवंबर 1938 की अध्यक्षता श्री राम मनोहर लोहिया ने किया। मसौढ़ी पटना। तीन और चार दिसंबर को कहाँ हुए बिहार प्रांतीय किसान सम्मेलन में सत्याग्रह का निर्णय लिया गया? ओइनी दरभंगा। किस किसान आंदोलन के नेता ने बिहार के हर जिला में सत्याग्रह शुरू करने की अनुशंसा की? किस किसान आंदोलन के नेता ने बिहार के हर जिला में सत्याग्रह शुरू करने की अनुशंसा की? राहुल सांकृत्यायन ने। 22 दिसंबर 1938 को नेउरा में विवादग्रस्त क्षेत्रों का फसल काट किसान सत्याग्रह की शुरुआत किसने की? यदुनंदन शर्मा ने। यदुनंदन शर्मा को 13 फरवरी 1939 को 6 से 12 महीने की सजा हुई।
फरवरी 1939 में छपरा के अंबारी नामक स्थान में किसने बकासत सत्याग्रह शुरू किया? राहुल सांकृत्यायन ने। स्वामी सहजानंद की गिरफ्तारी के बाद बिहार किसान आंदोलन का नेतृत्व किया कार्यानंद शर्मा ने। चंपारण जिला किसान सभा के अध्यक्ष थे। चंपारण जिला किसान सभा के अध्यक्ष थे धनराजपुरी। धनराजपुरी चंपारण जिला किसान सभा के अध्यक्ष थे। 8 से 9 मार्च 1941 को बिहार किसान सम्मेलन कहाँ हुआ था? 8 से 9 मार्च 1941 को बिहार किसान सम्मेलन कहाँ हुआ था? डुमरांव में हुआ था। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। क्लास अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, थैंक यू।